Hello friends, welcome to my YouTube channel Bull Markets. हाल ही में Dmart ने अपने Quarter वन के अपडेट्स पब्लिश किए हैं, जिसे हम एनालाइज करेंगे एकदम सिंपल लैंग्वेज में और डिसाइड करेंगे कि हमें Dmart में long term के लिए इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए या नहीं। अगर आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को एंड तक देखिए। सबसे पहले हम रेवेन्यू की बात करते हैं। Dmart ने Quarter वन में 11,584 करोड़ का रेवेन्यू कमाया है। ईयर ऑन ईयर 18% की डबल डिजिट ग्रोथ है। वही क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी 12% की सॉलिड ग्रोथ यहाँ पे हमें दिखाई देती है। अगर हम Dmart के स्टोर्स की बात करें तो जून 2023 में कंपनी के पास में 327 स्टोर्स है और इस क्वार्टर में कंपनी ने तीन नए स्टोर्स ऐड किए हैं, लेकिन यहाँ पे थोड़ी सी ग्रोथ रुकते हुए दिखाई दे रही है और ये थोड़ा नेगेटिव मुझे यहाँ पे दिखाई देता है। Dmart का करंट मार्केट प्राइस है 3869 रुपीस। अगर आप long term के लिए इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो पांच से सात साल के लिए, तभी आपको इसमें इन्वेस्टमेंट करनी है। आने वाले एक से तीन साल में आपका रिटर्न यहाँ पे नहीं बन सकता है क्योंकि काफी एक्सपेंसिव वैल्यूएशन पे कंपनी ट्रेड कर रही है। करंट पी कंपनी का हंड्रेड के आसपास आ रहा है। अगर आपको ये शेयर साढ़े तीन हजार के नीचे मिलता है तो आप वहां पे थोड़ा-थोड़ा करके इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। रिटर्न ऑन इक्विटी 16% का है, जो कि काफी अच्छा नंबर दिखाई देता है। लास्ट फाइव इयर्स का Sales ग्रोथ 23% है और लास्ट फाइव इयर्स का प्रॉफिट ग्रोथ 25% है। अगर आपने पांच साल पहले इसमें दस हजार रुपए निवेश किए होते तो आज आपके पास लगभग ट्वेंटी फोर थाउजेंड रुपीज होते एट द रेट ऑफ 18.56%, जो कि काफी अच्छा रेट ऑफ रिटर्न माना जा सकता है। अगर आपको Dmart में इन्वेस्टमेंट करनी है तो आप हर महीने एक एक शेयर करके भी इसमें एक्यूमुलेशन कर सकते हो, क्योंकि आने वाले समय में जब कभी भी इसमें फॉल होगा तब आप इसमें बल्क बाय करके या अपना एलोकेशन बढ़ा सकते हो। आपको Dmart में long term के लिए इसलिए निवेश करना चाहिए क्योंकि प्रमोटर होल्डिंग काफी हाई है, ऑलमोस्ट 74% है। ये एक डेट फ्री कंपनी है। कंपाउंडेड Sales और प्रॉफिट ग्रोथ मोर देन 20% है for last five years. Consistently company ने अपने शेयर होल्डर्स के लिए वेल्थ क्रिएट करके दिया है और कंपनी का मैनेजमेंट काफी स्ट्रॉन्ग। अभी हम कंपनी के कुछ नेगेटिव पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे। कंपनी को काफी सारा कंपटीशन फेस करना पड़ता है रिलायंस स्टोर्स और किराना स्टोर्स से। कंपनी कोई डिविडेंड पे नहीं करती है। अगर आप डिविडेंड लवर हो तो आप इस कंपनी से दूर रह सकते हो। कंपनी काफी एक्सपेंसिव वैल्यूएशन पे अवेलेबल है, तो अगर आप इस लेवल पे बाय करते हो तो आपका कुछ सालों तक रिटर्न नहीं बनेगा। तो अगर आप long term इन्वेस्टर हो, 10 से 12 साल के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हो तो कुछ एलोकेशन इस स्टॉक में दे सकते हो। आशा करता हूं आपको वीडियो पसंद आया हो। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए कि वीडियो कैसा लगा। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए।